Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग biochemistryandclinicalpathology का लेक्चर नंबर 5, जो कि लास्ट लेक्चर भी है, जिसका जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं क्वालिटेटिव टेस्ट। किसके? Carbohydrate के। Carbohydrate हमारा लेक्चर भी है, मतलब चैप्टर भी है, तो उसके कुछ टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे कि ऐसे कौन से टेस्ट है जिससे हम उसे पहचान सकते हैं उस चीज के अंदर carbohydrate है, ठीक है ना, क्वालिटी है, कितनी carbohydrate है, that is called quantitative test. वो हमें यहाँ पे कोर्स में नहीं है ना, हमें पढ़ने हैं। बात समझ में आई? तो क्वालिटेटिव टेस्ट की क्या है उसके अंदर, मतलब क्या जो सैंपल है उसके अंदर मेरा carbohydrate है या नहीं है। तो स्टार्ट करें अगर हम लोग इसको, तो देखो क्या बोल रहा है। इन केमिस्ट्री, केमिस्ट्री के अंदर क्वालिटेटिव एनालिसिस का मतलब होता है determination of the chemical composition of a sample, यानी कि केमिकली उसके अंदर क्या-क्या चीजें मौजूद हैं, ठीक है। तो फिलहाल हमें केवल एक चीज पता करनी है और वो क्या है, carbohydrate की गिवन सैंपल में हमारा carbohydrate है या नहीं है। तो सबसे पहला काम, 8 टेस्ट यहां डिस्कस करें, उन सब में एक चीज कॉमन होगी। हम लोग क्या करेंगे, ऑब्टेन एन अननोन carbohydrate, कहीं से कोई carbohydrate सैंपल ले लेंगे, prepare a 1% solution by dissolving 0.25 gram of carbohydrate in 25 ml of deionized water. हम ये एक सैंपल तैयार कर लेंगे, इसका अननोन ले लिया हमने, हमें नहीं पता क्या है उसके अंदर, उसको लेकर के हमने क्या कर लिया, उसके अंदर डाल लिया, ठीक है। तो अब एक अननोन है, अब ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ तो हम लोग क्या करें, अननोन carbohydrate है, कि carbohydrate क्या है नहीं पता, कौन सा है, फ्रक्टोज ग्लूकोज क्या है हमें नहीं पता। या ऐसा हो सकता है अननोन सैंपल लिया जा सकता है, क्या लिया जा सकता है, अननोन सैंपल, ठीक है ना, और इसका 1% सॉल्यूशन हम लोग क्या कर लेंगे, तैयार कर लेंगे। अब आगे आते हैं, सबसे पहले आता है हमारा molisch test. समझना, वहां मत जाओ। Carbohydrate when treated with concentrated sulphuric acid, जब हम carbohydrate को, इसका सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल क्या है, जब हम carbohydrate को सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 से ट्रीट कराते हैं, इसके अंदर डिहाइड्रेशन हो जाता है, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है और एक कंपाउंड देता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, फरफ्यूरल कहते हैं, ठीक है। दिस कंपाउंड्स कंडेंस, ये कंपाउंड कंडेंस होते हैं, जुड़ जाते हैं अल्फा नेप्थॉल के साथ और एक कलर्ड प्रोडक्ट बना लेते हैं, ठीक है। Pentoses yield furfural while hexoses yield 5 hydroxy methyl furfural. तो पेंटोज शुगर है कि हेक्सोज शुगर है वो यहां से हमें क्लियर पता चल जाता है, ठीक है। आ, ठीक है। तो अब देखो यहां पर सीन क्या हो रहा है हमारे पास। अब इसको जरा हम रिएक्शन वाइज समझे, रिएक्शन याद करना जरूरी नहीं है, ठीक है। कुछ दो तीन के कहूंगा, चाहो तो याद कर सकते हो, अदरवाइज केमिकल रिएक्शन पहले क्या करना है हमें, सिंपल है कि ये चीज याद रखनी है, रिएक्शन बाद में याद करनी है, ठीक है ना।
तो देखो क्या है, ग्लूकोज है, हमने इसको किससे ट्रीट किया, कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ, यहाँ से पानी के मॉलिक्यूल निकल गए, ठीक है, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो ये डबल बॉन्ड यहाँ पर फॉर्म हो गया, ठीक है। ये क्या बन गया, हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल। अब हाइड्रोक्सी मिथाइल फरफ्यूरल जो हमने ऑलरेडी डाला हुआ है क्या, अल्फा नेप्थोलॉल, उसके साथ ट्रीट करके, ठीक है, और ये तो पड़ा ही हुआ है पहले से उसके अंदर, ये क्या बना देता है, एक येलो कंपाउंड बनाता है। और इसका क्या होता है, यहां पर क्या हो रहा है, ये ऑक्सीडेशन हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं, H प्लस निकल रहा है, और एक पर्पल या वॉयलेट कलर्ड कॉम्प्लेक्स मेरा ये जो कंपाउंड बन जाता है, ये क्या है, पर्पल या वॉयलेट कलर कॉम्प्लेक्स, ठीक है ना। देख रहे हो यहाँ पर ये, ये OH था, ये यहाँ पे था, यहाँ पर डबल बॉन्ड हो गया है, ठीक है। तो ये जो लास्ट में कंपाउंड बनता है, ये मैं फिर कह रहा हूं स्ट्रक्चर जरूरी नहीं है यहां पर अभी हमारे लिए, पर्पल या वॉयलेट कलर कॉम्प्लेक्स बनता है। बात समझ में आई? हम क्या करेंगे, H2SO4 डालेंगे। H2SO4 एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी होता है, वाटर मॉलिक्यूल निकाल देगा। ये क्या बनेगा, हमें फरफ्यूरल डेरिवेटिव मिल जाएंगे, वो नेप्थॉल के साथ मिल करके एक कलर कंपाउंड दे देता है। बात समझ में आई? प्रोसीजर समझो। Take 2 ml of carbohydrate solution, एक साथ 2 ml ले लेंगे, in a clean and dry test tube, test tube में ले लेंगे। Add 2 drops of ethanolic alpha naphthol, alpha naphthol जिसको हमने पहले से इथेनॉल में डाला हुआ है, उसको 2 ड्रॉप डाल देंगे। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉलिस्क रीजेंट कहते हैं। अल्फा नेप्थॉल जो है इथेनॉलिक, उसको हम लोग क्या बोल दिया, मॉलिस्क रीजेंट बोलते हैं। And mix, incline the test tube, test tube को थोड़ा झुका देंगे, है ना, टेस्ट ट्यूब ऐसी थी तो हल्का तिरछा कर देंगे। And add carefully 2 ml of concentrated sulphuric acid. अब हम उसके अंदर डालेंगे ध्यान से concentrated sulphuric acid along the side, है ना, टेस्ट ट्यूब जो होती है उसकी यहां से साइड से मान लो हम लोग डाल रहे हैं तो इस साइड से गिरना चाहिए इस तरीके से H2SO4, ठीक है ना, along the side of the test tube so as to form two layer. जैसे ही डालेंगे तो कुछ हमें टेस्ट ट्यूब में कुछ ऐसा नजारा देखने को मिलेगा, ठीक है। ऊपर क्या है H2SO4, नीचे हमारा सैंपल है, बीच में एक रिंग बनती है, वो कैसी होती है, पर्पल कलर की रिंग मिलेगी तुम लोगों को, और ये शो करता है कि मेरे पास गिवन सैंपल में कार्बोहाइड्रेट मौजूद है। बात समझ में आई, क्लियर है? अब इंटरप्रिटेशन यहां से हमें निकल के क्या निकलता है ना, टेस्ट होते हैं लिखते हुए उसमें तो क्या निकल रहा है, this is a sensitive but non specific test. इसमें स्पेसिफिक नहीं है, एग्जैक्टली कौन सा कार्बोहाइड्रेट नहीं पता चल रहा। And is given positive by all types of carbohydrate. ध्यान रखना ये हर टाइप के कार्बोहाइड्रेट के लिए पॉजिटिव आएगा। If the oligosaccharides और polysaccharides are presented they are first hydrolysed. अगर ओलिगोसैकेराइड या पॉलीसैकेराइड मौजूद है तो पहले वो ब्रेक करेंगे मोनोसैकेराइड में, विच आर देन डिहाइड्रेटेड, उसके बाद वो डिहाइड्रेट होंगे, ठीक है ना, to give the test positive. An appearance of reddish violet और purple colour ring at the junction, जो जंक्शन है उसका ज्वाइंट है, of the two liquid is observed is a positive Molisch test, ठीक है, ये इसका इंटरप्रिटेशन हो गया।
ठीक है, तो इंटरप्रिटेशन कुछ और नहीं है, वही सारी बातें होती हैं जो ऊपर हमने ऊपर ऑब्जर्व करी है, उसी को यहाँ पे इंटरप्रिटेशन कह लो या ऑब्जर्वेशन कह लो कि हमने ऑब्जर्व क्या किया है। ध्यान रखना ओलिगोसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड के लिए भी ये टेस्ट पॉजिटिव आता है, ठीक है ना, पहले वो टूट जाएंगे मोनोसैकेराइड में। क्लियर है, बात समझ में आई? चलें आगे। नेक्स्ट है हमारे पास benedict test, अगेन ये भी इंपॉर्टेंट है। तो क्या कह रहा है ये, कार्बोहाइड्रेट विद फ्री एल्डिहाइड, ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनके पास एल्डिहाइडिक ग्रुप फ्री है, है ना, पढ़ चुके हैं पहले हम लोग, या कीटोन ग्रुप फ्री है, have the ability to reduce solution of various metallic ions. कई सारे मेटेलिक आयन के सॉल्यूशंस को ये रिड्यूस करने की क्षमता रखते हैं, ठीक है, उनको रिड्यूस कर देंगे। Reducing sugars under alkaline condition, जो रिड्यूसिंग शुगर होती है अंडर अल्कलीन कंडीशन यानी कि बेसिक कंडीशन में टाउटोमराइजेस एंड फॉर्म इन डायोल, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं क्या होता है टाउटोमराइज, क्या होता है ene diol. Enediols are powerful reducing agent, ये काफी पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। तो ठीक है, देख रहे हो टाउटोमराइज होकर के क्या बन जाते हैं ये, इन डायोल। उसके बाद क्या होगा, they reduce cupric ion to cuprous form, है ना, ये कहीं ना कहीं बेनेडिक्ट वाला हम पार्ट पहले भी कर चुके हैं। Are themselves converted to sugar acid, और वो खुद किसमें बदल जाते हैं, शुगर एसिड में बदल जाएंगे। कौन, carbohydrate. The cuprous ion combined with OH ion to form yellow cuprous hydroxide, which upon heating is converted to red cuprous oxide. ठीक है ना, क्यूप्रस आयन कंबाइन हो जाता है OH के साथ जो कि येलो होता है, जब हम उसको हीट कर देते हैं तो वो कन्वर्ट हो जाता है रेड क्यूप्रस ऑक्साइड में। समझते हैं बात को। देखो कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट ये लिया जाता है, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम सिट्रेट तीनों को मिला करके बेनेडिक्ट रिएजेंट बनाया जाता है। इसके अंदर क्या मौजूद होता है, कॉपर मौजूद होता है। अब देखो जो क्यूप्रिक आयन, इसके अंदर copper as a cupric ion two plus की फॉर्म में मौजूद होता है। ये एल्डिहाइड ग्रुप जो फ्री मौजूद है, यानी कि ये आर देख रहे हो, इस आर का क्या मतलब है कि यहां पर एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच और एक छह, ठीक है ना, तो इस पूरी चेन को यहां पर आर से रिप्रेजेंट कर दिया है। बात समझ में आती है? तो ये एल्डिहाइडिक ग्रुप है, ये एल्डिहाइडिक ग्रुप क्या हो गया, खुद किसमें बदल गया, एसिड में, और ये किसमें बदल गया, क्यूप्रस ऑक्साइड में, जो कि ब्रिक रेड प्रेसिपिटेट होता है। कैसा होता है, ब्रिक रेड, है ना, ईंट के कलर का होता है। प्रोसीजर की बात करें, take 5 ml of Benedict reagent, add 8 drops of carbohydrate solution. जो कार्बोहाइड्रेट सॉल्यूशन होगा उसके 8 बूंद गिरा देंगे, बॉयल करेंगे ओवर फ्लेम और in a boiling water bath. गिराने के बाद इसको बॉइलिंग वाटर बाथ होता है, जब पानी खौलाते रहते हैं इसके अंदर रख देंगे। फिर इसका कलर कैसा आ जाता है, ब्रिक रेड प्रेसिपिटेट, है ना, ब्रिक रेड कलर का आ जाता है। Let the solution cool down, तो ठंडा होने दो तो कलर क्या आ जाएगा, ब्रिक रेड आ जाएगा, जो कि पहचान है किसकी, benedict test की, और ये पॉजिटिव हो गया किसके लिए, कार्बोहाइड्रेट के लिए। इंटरप्रिटेशन की बात करें, Benedict test is a semi quantitative test, पूरी तरीके से नहीं, आधा है। The colour of the precipitate gives a rough estimate of the reducing sugar present in the sample. जो कलर आता है ना उससे हम एक आइडिया लगाते हैं कि रिड्यूसिंग शुगर कितनी मौजूद है। ग्रीन कलर आएगा तो लगभग 0.5 ग्राम परसेंट, ये आएगा तो 0.5 से 1 परसेंट, येलो आता है तो वन से डेढ़ परसेंट, ऑरेंज आता है तो वन पॉइंट फाइव से टू परसेंट, ब्रिक रेड आता है तो मोर देन टू परसेंट, एकदम पॉजिटिव, ठीक है ना। इस तरह से जब तुम टेस्ट करोगे तो एक दो तीन चार पांच, पांच तरह के कलर तुम्हें मिलेंगे। ब्लू मिलता है तो इसका मतलब कोई शुगर नहीं है, ग्रीन मिलेगा तो बहुत हल्की सी शुगर मौजूद है, शुगर मतलब कार्बोहाइड्रेट। येलो मिलता है तो लो लो है, ऑरेंज मिलता है तो मॉडरेट लगभग ओके ओके है, और ब्रिक रेड मिल जाता है तो एकदम हाई क्वांटिटी में शुगर मौजूद है। बात समझ में आ रही है? Benedict test is a semi quantitative test. The colour of form depend upon the amount of reducing sugar present in the mixture. कितना amount of reducing sugar mixture में मौजूद है उसके हिसाब से इसके कलर डिसाइड होते हैं। एक हमें रफ आइडिया लग जाता है किस सैंपल में कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा होने वाला है। क्लियर है? ये लेक्चर टोटली लर्न करने वाला है, याद करने वाला है। मैंने डायग्राम पूरी तरीके से रखने की कोशिश की है जिससे कि एक पिक्चर माइंड में सेट हो जाए किसमें क्या आ रहा है करके, और तुम्हें याद करने में आसानी रहे। क्लियर है? नेक्स्ट आते हैं अपने बारफोर्ट्स, बारफॉइड्स टेस्ट में। इसका प्रिंसिपल क्या है, क्या कह रहा है? एल्डोजेस, पता है ना, एल्डोजेस, कीटोसिस, जिसका एल्डिहाइड होता है इसमें कीटोन होता है, can reduce cupric ion even in acidic condition. कह रहा है एसिडिक कंडीशन में भी ये इसको रिड्यूस कर देता है। This test use to distinguish reducing monosaccharide from disaccharide. अब ये टेस्ट से हम लोग जो रिड्यूसिंग मोनोसैकेराइड्स हैं उसको डाइसैकेराइड से अलग करने में कि डाइसैकेराइड है या मोनोसैकेराइड है। By controlling pH and time of the heating, pH और टाइम ऑफ हीटिंग को कंट्रोल करके करते हैं। Monosaccharide react very fast, monosaccharide होगा तो बहुत जल्दी रिएक्ट करेगा, whereas disaccharides react very slowly. बात समझ में आ रही है ना? तो यहां पर हमको अगर पता लगाना है कि मोनोसैकेराइड है कि डाइसैकेराइड है तो क्या करेंगे, बारफॉइड टेस्ट कर लेंगे। बात समझ में आ रही है? तो यहां पे देखो वही है, वाटर है यहाँ पे, क्यूप्रिक आयन है, ये किसमें बदल गया, एसिड में, और ये क्यूप्रस ऑक्साइड जो कि रेड प्रेसिपिटेट होता है, इन, ठीक है ना, ये H plus बाहर निकल के आ रहा है, एसिडिक मीडियम को शो कर रहा है। तो प्रोसीजर क्या है, take a two M L of Barfoed reagent, add two M L of carbohydrate solution, ठीक है, ये ले लेंगे, उसमें ये मिला देंगे carbohydrate. Keep the test tube in the boiling water, same process boiling water में रखेंगे for three minutes. Cool under the running water, running water मतलब टैप खोल देंगे, उसके नीचे लगा देंगे तो पानी गिरता रहेगा, ठंडा होता रहेगा। Over heating should be avoided, बहुत ज्यादा हीट नहीं करना है, ओवर हीट नहीं करना है। A scanty brick red precipitate is observed, a positive reaction, ठीक है। सोल्यूशन अगर ब्लू रह जाएगा केवल तो कोई कार्बोहाइड्रेट नहीं है, और अगर रेड प्रेसिपिटेट आ जाता है तो इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट मौजूद है। रेड प्रेसिपिटेट बहुत जल्दी आ जाएगा तो इसका मतलब मोनोसैकेराइड मौजूद है, धीरे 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 आएगा तो इसका मतलब डाइसैकेराइड मौजूद है। क्लियर है बातें? डाइसैकेराइड मोनोसैकेराइड को पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट, बारफॉइड टेस्ट। इंटरप्रिटेशन कर लेते हैं। The positive reaction indicate the presence of reducing monosaccharide.
अगर टेस्ट पॉजिटिव है तो यहां से क्लियर हो गया कि रिड्यूसिंग मोनोसैकेराइड मौजूद है। ऑन प्रोलॉन्ग्ड हीटिंग, प्रोलॉन्ग मतलब बहुत लंबी हीटिंग कर देंगे, disaccharide can also give this test positive. बहुत देर तक हीटिंग करेंगे तो डाइसैकेराइड भी इस टेस्ट को पॉजिटिव देते हैं। Hence the solution should be boiled for 3 minute only, इसीलिए इसको 3 मिनट से ज्यादा बॉइल नहीं करना, अदरवाइज ज्यादा कर देंगे तो उसके लिए भी टेस्ट पॉजिटिव आ जाएगा, तो हमें लगेगा कि वो क्या है, मोनोसैकेराइड है। क्लियर है बातें, क्लियर है, है ना, ये क्लियर हो गया ना। स्लो होता है तो 3 मिनट से ज्यादा करेंगे तब जाकर के डाइसैकेराइड इसको पॉजिटिव देगा, 3 मिनट के बाद कलर आना स्टार्ट होता है। आगे आते हैं, ठीक है, सेलिवनॉफ टेस्ट, जिसमें क्या हो रहा है और देख लें हम लोग। कीटोहेक्सोस 6 कार्बन और ketone group on treatment with hydrochloric acid HCl form 5 hydroxy methyl furfural, ठीक है, 5 hydroxy methyl furfural which on condensation, जो कि जब ठंडा होकर मतलब पानी बदलेगा, with resorcinol give a cherry red coloured complex. Cherry colour का रेड, लाल कलर का रेड नहीं, चेरी रेड कलर का, है ना, चेरी देखी होगी सब लोगों ने। तो देखो क्या फ्रक्टोज है, ठीक है, ये क्या है, हेक्सोस है अपना, ठीक है, इसमें 3 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर के निकल जाते हैं जैसे हम इसको एसिड के साथ ट्रीट कराते हैं। देन क्या है, फर्फ्यूरल के साथ ट्रीट करा देते हैं और रिसोर्सिनॉल, ठीक है ना, ये हमारा फर्फ्यूरल बना, इसको जब हम रिसोर्सिनॉल से ट्रीट कराते हैं तो मेरे पास रेड कलर डाई बन जाती है। रिएक्शन को अभी लर्न करने की जरूरत नहीं है, हाँ जो इन बच्चों की कैपेसिटी बहुत अच्छी है, लर्न करने में सक्षम रखते हैं, क्षमता रखते हैं, ठीक है, तो याद करें। और एक चीज बता दूं मैं, सारी रिएक्शन एक ही दिन में, लेक्चर एक बार जरूर देख लेना, रिएक्शन एक दिन में याद करने की कोशिश मत करना, रिएक्शंस दो दो तीन तीन करके याद करने की कोशिश करना, जल्दी याद होंगी। रिएक्शन मतलब किसमें क्या कलर आ रहा है, क्या हो रहा है। प्रोसीजर क्या है, two three M L of Seliwanoff reagent, तो ये रीजेंट है, इसमें हम 1 एम एल ऑफ फ्रक्टोज को ऐड करेंगे, बॉईल करेंगे 30 सेकंड के लिए मात्र, कूल द सॉल्यूशन, ठंडा कर देंगे, और cherry red colour is observed in positive reaction. अगर रिएक्शन पॉजिटिव है तो चेरी रेड कलर का आ जाएगा। तो देखो नेगेटिव सेलिवनॉफ टेस्ट, कीटोस एब्सेंट, कुछ कोई कलर नहीं है, कीटोस नहीं है। Positive Seliwanoff test, ketose present, cherry red colour complex is formed, ठीक है ना, चेरी रेड कलर का कॉम्प्लेक्स हमारा आ जाता है हीट करने पर, जो ये रिप्रेजेंट करता है कि इसके अंदर हमारे पास क्या है, carbohydrate मौजूद है। This test is given positive by ketohexose, ketone और hexose, so it is answered by the fructose, sucrose and other fructose containing carbohydrate. यानी कि जहां जहां अब तुमसे पूछा जाएगा फ्रक्टोज सक्रोज के लिए कौन सा टेस्ट करना है, तो ये वाला टेस्ट करना है। क्लियर है। This test distinguish between the glucose and fructose. ये ग्लूकोज फ्रक्टोज में क्या करता है, डिस्टिंग्विश कर देगा कि ग्लूकोज है या फ्रक्टोज है। Overheating of the solution should be avoided, overheat नहीं करना चाहिए। Upon continuous boiling aldose get converted to ketoses and give a positive reaction with Seliwanoff reagent, ठीक है ना। अगर हम लोग ओके, तो क्या था, अगर हम इसको लगातार हीट करते हैं, बॉयल करते हैं, तो एल्डोज जो है गेट कन्वर्टेड टू कीटोज। ये है किसके लिए, कीटोज को ही देता है, लेकिन एल्डोज भी कीटोज में कन्वर्ट हो जाएंगे लगातार हीट करने पर, तो एल्डोज भी ये क्या कर देगा, पॉजिटिव टेस्ट दे देगा, ठीक है ना, सेलिवनॉफ रिएजेंट के साथ। इसीलिए हमें इसे बहुत देर तक हीट नहीं करना है। आगे आते हैं, अब देखो hydrolysis test for sucrose. Sucrose दो चीजों से बना होता है, पढ़ चुके हैं डाइसैकेराइड में बहुत अच्छे से। सक्रोज जो है बना होता है अल्फा डी ग्लूकोज से और बीटा डी फ्रक्टोज से। तो अब क्या है, हम यहाँ पर पहले इसको सक्रोज को तोड़ देते हैं, फिर इसकी और इसके लिए क्या कर लेते हैं, टेस्टिंग हो जाएगी हमारे पास। सक्रोज ऑन हाइड्रोलिसिस, यानी कि जब पानी जुड़ेगा इसके अंदर टूटेगा ये, with HCl is converted to glucose and fructose. The presence of these two monosaccharide can be confirmed by Benedict and Seliwanoff test. यानी कि दोनों के लिए अब जो सैंपल मेरे को मिल गया है तो इसके दो टुकड़े कर लूंगा सैंपल के, मतलब मान लो मेरे पास टोटल सैंपल इतना आ गया है, ठीक है, हाइड्रोलिसिस हो चुकी है। अब मैं इसको दो अलग-अलग सैंपल में कर लूंगा। एक के अंदर क्या करूंगा, benedict test परफॉर्म करूंगा, एक के अंदर क्या परफॉर्म करूंगा, सेलिवानोफ टेस्ट परफॉर्म करूंगा। मेरे को पता चल जाएगा किसके अंदर क्या है, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, add two drops of HCl and one drop of thymol blue to five ml of sucrose solution. Sucrose solution के अंदर ये डाल देंगे हम लोग। The development of pink colour indicate that the solution is acidic. जैसे पिंक कलर आएगा तो हमें दिख जाएगा सोल्यूशन क्या है, एसिडिक है। Divide it into two equal part, है ना। फिर हम इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दूंगा, यानी कि पिंक सोल्यूशन दिखा दिया उसने कि उसने इसको ब्रेक कर दिया है। Boil one portion of about one minute and then cool it under tap water. एक पार्ट को हम लोग क्या करेंगे, बॉइल करेंगे एक मिनट के लिए, फिर टैप वाटर में ठंडा कर देंगे, यानी कि पानी निकल रहा होगा। Neutralise both portion by adding two percent sodium carbonate drop by drop, है ना। सोडियम कार्बोनेट डालेंगे दोनों में और दोनों को न्यूट्रलाइज कर देंगे। Formation of blue colour indicate neutralisation. जैसे ब्लू कलर आएगा शो कर देगा कि न्यूट्रल चीजें हो चुकी हैं। Perform Benedict and Seliwanoff test with the boiled portion. जो बॉइल्ड पोर्शन है उसके साथ हम लोग दोनों का अलग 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 टेस्ट करेंगे। Boiled portion give positive test with Benedict reagent but the unboiled portion does not reduce Benedict solution. जो अनबॉइल्ड पार्ट है वो रिड्यूस नहीं करेगा, बॉइल्ड पार्ट रिड्यूस कर जाएगा, ठीक है। तो वही कहानी है। तो बेनेडिक्ट और सेलिवानोफ को पुराना वाला पार्ट यहाँ पे उठा लिख सकते हो अगर ये सिंपल यही क्वेश्चन आता है तो, ठीक है। Interpretation, sucrose is a non reducing sugar since it does not have free aldehyde और कीटोन ग्रुप। सक्रोज एक नॉन रिड्यूसिंग शुगर है क्योंकि इसके पास फ्री एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप नहीं होता है। To cause reduction, hence it gives a negative reaction with Benedict reagent, ठीक है। क्यों बेनेडिक्ट रिएजेंट के साथ ये नेगेटिव टेस्ट दे रहा है, क्योंकि ये नॉन रिड्यूसिंग है। But upon boiling with HCl sucrose is hydrolyzed to yield glucose and fructose. वही सक्रोज को जब मैं हाइड्रोलाइज कर देता हूं तो इसके अंदर क्या आ जाते हैं, टूट करके ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ठीक है ना, which give positive reaction with Benedict and Seliwanoff reagent. अब ये इन दोनों के साथ क्या दे रहा है, पॉजिटिव टेस्ट दे रहा है। तो सक्रोज डायरेक्ट ये टेस्ट नहीं दे रहा था क्योंकि ये नॉन रिड्यूसिंग था, लेकिन टूटने के बाद इसके अंदर दो पार्ट हो जाते हैं, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, जो कि ये दोनों टेस्ट को पॉजिटिव दे देते हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है। रिएक्शंस हैं, समझना है, एक एक करके जिनको समझना है एक एक करके समझें, ठीक है। दो दो करके याद करना, दो दो करके याद करें, ठीक है। क्या चीज निकल के आ रही है इंपॉर्टेंट, वो चीज समझनी है। जैसे यहाँ पर क्या चीज इंपॉर्टेंट निकल के आई, सक्रोज नॉन रिड्यूसिंग है, डायरेक्ट रिएक्ट नहीं कर पा रहा है, जब हाइड्रोलाइज हो रहा है तो वही दोनों रिएजेंट के साथ ये टेस्ट दे दे रहा है पॉजिटिव। आगे आते हैं osazone test, हम लोग पहले भी कर चुके हैं, याद है ना, पुराने लेक्चर देख लिए हैं।
ठीक है, पढ़ते रहो भाई। ओके, तो osazone test की अगर हम बात करें, a solution of reducing sugar when heated with phenyl hydrazine, ठीक है ना, दिस इज फिनाइल हाइड्राजीन, पूरा डिस्कस किया था मैंने, समझाया था इसका, है ना, जिन लोगों ने लेक्चर मेरे देख लिए हैं। यहाँ से क्या था, ये फिनाइल हाइड्राजीन है, इसके दो मोल ले लें अगर हम लोग, तो यहाँ से क्या है, ये H, एक ये टूटता है, ये हट जाता है, ये आके जुड़ गया यहाँ पर, फिर इस वाले से ये H निकलेगा, ये H O H निकल जाएगा और ये H निकलेगा, ये आके यहाँ जुड़ जाता है ना, यानी कि यहाँ से ये ओ एच टू निकल जाता है और यहाँ पर क्या लग गया, ये N N H C six और एच फाइव, है ना, ये चीज़ तो आ गई, ये चीज़ तो आ गई, दो ऊपर के दोनों मॉलिक्यूल पर लग जाता है, ये ऊपर के दो सी कार्बन होते हैं उन पर ही आकर के ये अटैच हो जाता है। सब समझाया है मैंने पुराने लेक्चर्स में ओसाजोन के बारे में, बस रिपीट हो रहा है अब यहाँ पर ये। आगे आते हैं, आ येलो, आ, सॉरी, येलो बोल रहा हूँ, sorry, a solution of reducing sugar when heated with phenyl hydrazine, ये क्या है, this is the phenyl hydrazine, ठीक है ना, ये वाला पार्ट क्या है, hydrazine, this is the phenyl part, clear है। Phenyl hydrazine characteristic yellow crystalline compound called osazone और फॉर्म, ठीक है ना, एक खास तरह के characteristic yellow crystals, yellow crystal है ना, एकदम चमकीले से पथरीले पीले कलर के क्रिस्टल बनते हैं पत्थर जैसे, तो वो ओसाजोन को कंफर्म करते हैं कि हाँ osazone test हो गया, क्लियर हो गया। This crystal have definite crystalline structure. अच्छा, हर किसी में, हर किसी के केस में शेप थोड़ा सा अलग आता है। Precipitation time and melting point of different reducing sugar, कह रहा है this crystals have definite crystalline structure, in crystals के हर किसी के अलग अलग क्रिस्टल शेप हैं, प्रेसिपिटेशन टाइम भी सबका अलग है एंड मेल्टिंग पॉइंट भी सबका क्या है, अलग है। आओ देखते हैं, प्रोसीजर देख लें। Add 10 drop of glacial acetic acid to 5 ml of sugar solution in test tube, test tube में डाल देंगे। Then add a knife point, knife point पर of phenyl hydrazine hydrochloric, uh, hydrochloride and double the amount of sodium acetate crystal, ठीक है ना, नाइफ के पॉइंट पे बहुत छोटा सा लेकर के उसमें उसमें डालेंगे, उसको ऐड करवा देंगे। Mix and warm the little to, mix कर देंगे थोड़ा सा, warm and little to see that the solids are dissolve. जो हमने सॉलिड डाला ना इसके अंदर, सोडियम एसिटेट क्रिस्टल डाल दिए कि वो डिसॉल्व हो गए हैं या नहीं हुए हैं। फिल्टर द सॉल्यूशन, ठीक है, छान लेंगे अनदर टेस्ट ट्यूब, दूसरे टेस्ट ट्यूब में, and keep the filtrate in a boiling water. जो छना हुआ पार्ट था उसको हम लोग बॉइलिंग वाटर बाथ में, यानी कि वाटर बाथ समझते हो ना, बॉइलिंग वाटर बाथ, ये पानी है, इसके नीचे हीट हो रहा है और ये रखी हमने अपनी test tube. This is the water bath for this test tube. Allow the tube to cool slowly in the water bath, ठीक है ना, हम लोग क्या करेंगे, ट्यूब को ठंडा होने देंगे वाटर बाथ के अंदर, uh, without cooling it hurriedly under the tap, uh, tap to have better crystal. एकदम तुरंत ठंडा नहीं करेंगे, तुरंत ठंडा करेंगे तो उतने अच्छे क्रिस्टल्स नहीं बनते हैं। Examine the crystal under microscope. अब क्रिस्टल्स को हमें माइक्रोस्कोप में देखना है। Needle shape glucosazone crystal is as viewed under a microscope, galactosone crystal as viewed under the microscope. ये रोम्बिक प्लेट्स के होते हैं, यानी कि बात को समझना, नीडल शेप होंगे तो ग्लूकोसाजोन, रॉम्बिक शेप होगा तो गैलेक्टोसाजोन, और सनफ्लावर शेप होगा तो माल्टोसाजोन क्रिस्टल। ये सब डिस्कस किया है, तीनों के शेप यानी कि माल्टोस के, ग्लूकोज के, गैलेक्टोज के, सबके क्रिस्टल अलग-अलग बनते हैं। अगर हम माइक्रोस्कोप में देखते हैं, पाउडर पफ हेज है ना, एक पफ टाइप का फ्लावर शेप का, hawk shape crystal of lactose as view under the microscope, ठीक है ना। तो हर किसी यानी कि जो चार कैटेगरी है हमारे पास, लैक्टोज, गैलेक्टोज, ग्लूकोज, सबके क्रिस्टल का शेप अलग-अलग होता है। पहले भी डिस्कस किया, मैंने डायग्राम भी दिखाया है। Glucose, fructose, mannose produce the same osazone because of the similarity in their molecular structure. अब ग्लूकोज के साथ साथ फ्रक्टोज और मैनोज इनके क्रिस्टल भी सेम होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनकी मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में सिमिलरिटी होती है, मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर इनके सेम होते हैं। Galactosazone crystal are formed in 7 minute, maltosazone crystal are formed in 10 to 15 minute. तो अब हम लोग यहां देख सकते हैं, देखो ग्लूकोज, ठीक है, निडल शेप है ये, देख रहे हो निडल जैसी दिख रही है ये, ये निडल जैसी, निडल शेप फ्रक्टोज का भी निडल जैसा है और मैनोज का भी क्या है, निडल जैसा है। अब आगे आए अगर हम लोग तो गैलेक्टोज का देखो जरा, हॉर्नी हेज शेप है ना, जैसे कि एक तरह से हम हेज कह सकते हैं, बीच में से झाड़ी टाइप के ऐसे करके horny hedge shape. Fine long needle shape crystal of xylose, xylose के फाइन क्रिस्टल्स हैं ये। सनफ्लावर शेप है ना, बीच में ये है, और क्योंकि येलो कलर के हैं ये तो इसीलिए सनफ्लावर शेप क्या आ गया, माल्टोज के। तो माइक्रोस्कोप में कुछ हमको क्रिस्टल्स ये ऐसे दिखाई पड़ते हैं, पहले भी मैं ये लेक्चर में बता चुका हूं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ठीक है। अब आते हैं ब्यास टेस्ट में, क्या बोल रहा है ब्यास टेस्ट? ये कह रहा है the test reagent dehydrates the pentose. जो रिएजेंट होता है वो डिहाइड्रेट कर देगा पेंटोस को टू फॉर्म फरफ्यूरल। इसमें वही कहानी, एसिड में डाल देंगे तो एसिड की प्रेजेंस में क्या बनेगा, फरफ्यूरल बन जाएगा। फिर furfural further react with orcinol, ये जो बना है कंपाउंड इसको हम लोग क्या कहते हैं, orcinol. And the iron ion present in the test reagent, इस टेस्ट रिएजेंट में जो ये लिया हुआ है हमने, इसमें जो आयरन आयन होता है in the test reagent produce a bluish product. अंत में जाकर के वो क्या बनवाता है हमको, एक वो एक ब्लूइश प्रोडक्ट बनाने में हेल्प करता है। क्लियर है? आगे आते हैं प्रोसीजर में। 2 ml of sample solution is placed in a test tube. Test tube में 2 ml solution ले लेंगे। 2 ml of Baeyer's reagent a solution of resorcinol, HCl and ferric chloride. देखो फेरिक क्लोराइड है, ये रहा आयरन, ठीक है। तो ब्यास रिएजेंट इन तीन चीजों से मिलकर बनता है, ध्यान रखना। Is added, the solution is then heated gently. फिर बहुत धीमे धीमी आंच में उसे हीट करेंगे in a Bunsen burner. Bunsen burner देखा होगा लैब में जो होता है हमारे हीट करने के लिए, या हॉट वाटर बाथ में। अब देखो क्या है, अगर कलर इस टाइप से आ रहा है या इस टाइप से आ रहा है तो ये नेगेटिव हो जाएगा। कैन अब्लिक में भी हेक्सोस हो सकता है, बट पेंटोस अगर ब्लू आ गया ये, ठीक है ना, two negative test left middle and positive test right, अगर ये ब्लू टाइप का आ रहा है तो इसका मतलब ये क्या है, पेंटोस शुगर है हमारे पास। क्लियर है? तो साफ साफ कह रहा है this test is specific for pentoses, यानी कि अब यहाँ पे चीज इंपॉर्टेंट होगी, अगर तुमको पेंटोस शुगर का टेस्ट करना चाहते हो कि पेंटोस शुगर है कि नहीं, तो कौन सा टेस्ट करोगे, तो ब्याल्स टेस्ट कर दोगे। क्लियर है? Hexoses generally react to form green, red और ब्राउन प्रोडक्ट। जो हेक्सोसेस होते हैं वो जनरली ग्रीन, रेड और ब्राउन प्रोडक्ट बनाते हैं। The formation of bluish product, all the other colour indicate a negative result for pentoses, ठीक है ना। ब्लूइश किसके लिए होगा, पेंटोस के लिए, बाकी सारे कलर नेगेटिव हो जाएंगे पेंटोस के लिए। क्लियर होगी बातें। आयोडीन रिएक्शन, इसको देख लें जरा। आयोडीन तो पता है ना सब लोग, आ, किया होगा कभी ना कभी, तो स्कूल में लैब में आलू लेते हैं, उसमें आयोडीन डाल देते हैं, ब्लू ब्लू कलर आ जाता है, है ना, स्टार्च का कंफर्मेशन होता है। This test is for polysaccharide, obviously बात है, ये जनरली किसके लिए करते हैं हम लोग, स्टार्च जो कि एक पॉलीसैकेराइड होता है। प्रिंसिपल क्या है, आयोडीन फॉर्म से कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स बिटवीन एक कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स। अब कोऑर्डिनेट कंपाउंड मैं बता चुका हूं, हम्म, कोऑर्डिनेशन है ना, ठीक है। तो कोऑर्डिनेट कॉम्प्लेक्स बनाता है और हेलिकली कॉइल्ड पॉलीसैकेराइड, जो पॉलीसैकेराइड हेलिकली कॉइल्ड होता है उनके बीच में जाके फंस जाता है। Chain and iodine centrally located within the helix, जो आयोडीन होता है वो centrally located between the helix, यानी कि पूरे हेलिक्स के बीच में जाकर के आयोडीन फंस जाता है। ड्यू टू एडजॉर्प्शन, ये उसके ऊपर जाकर के उस हेलिकल कॉइल के ऊपर जाके एड्सॉर्ब हो गया है। The colour obtain depend upon the length of the unbranched chain. अब चेन कितनी ज्यादा अनब्रांच्ड है उसके हिसाब से कलर आएगा, और लीनियर है, available for the complex formation. जितनी ज्यादा ब्रांचिंग होगी उतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, स्ट्रेट चेन होगी तो उतना अच्छा कॉम्प्लेक्स नहीं बनेगा। तो देखो जरा यहाँ पर क्या कह रहा है, left to right Lugol's iodine solution है ये, ये स्टार्च सॉल्यूशन है, ये स्टार्च सॉल्यूशन, ये कलर आ गया है ना, ब्लू टाइप का आ गया ये। Yellow orange negative, purple black positive, ये पर्पल ब्लैक आता है तो इसका मतलब टेस्ट क्या है, पॉजिटिव है। इस तरह से हम लोग इसको रिएक्ट कराएंगे तो हमारा कुछ कुछ इस टाइप से हमको दिखाई पड़ेगा। क्लियर है बात है ये। तो आयोडीन का ध्यान रखना, ये आयोडीन का सिंपल क्या है, जो हेलिकली कॉइल्ड होते हैं, जो हमने पढ़ रखे हैं, है ना, पॉलीसैकेराइड में जो पढ़ा था हमने, स्टार्च और ग्लाइकोजन के चेन के स्ट्रक्चर पढ़े थे, हेलिकली कॉइल्ड होते हैं, उनमें जाकर के आयोडीन फंस जाती है, जिसकी वजह से वो कलर आता है। आगे आते हैं interpretation. Amylose, a linear chain component of starch, gives a deep blue colour. ये लीनियर चेन है, deep blue. Amylopectin, branch chain component of starch, gives a purple colour. ये कैसा देगा, पर्पल कलर देगा। Glycogen gives a reddish brown colour, अगर ग्लाइकोजन होगा तो ये तो तीन पढ़े ध्यान होगा। अब डेक्सट्रिन तो नहीं पढ़ा है, मतलब पहले नहीं पढ़ा मतलब हमने अभी तक पीछे नहीं पढ़ा है, ये तीन हमने पीछे पढ़े हैं। डेक्सट्रिन में कौन कौन आते हैं, अमाइलो, अरिथ्रो एंड Icodextrins formed as intermediate during the hydrolysis of starch. ये बीच में बनते हैं जब स्टार्च की हाइड्रोलिसिस होती है तो बीच में ये सब बन जाते हैं। जब हाइड्रोलिसिस स्टार्च क्या होता है हमारा टूट रहा होता है तो बीच में छोटे छोटे कंपाउंड बनते हैं। अगर ये होंगे तो ये violet red and no colour with iodine respectively, यानी कि अमाइलो होगा तो वॉयलेट, अरिथ्रो होगा तो रेड और एरिथ्रोडेक्स्ट्रिन होगा तो नो कलर देगा किसके साथ, आयोडीन के साथ। बात क्लियर समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्या, आयोडीन टेस्ट। तो यहां पर तुमको क्या करना है, सबसे ज्यादा बात क्या है, लर्निंग की है कि कितना ज्यादा लर्न कर सकते हो। अब मैंने यहां पर ये चार्ट तुमको प्रोवाइड करवाए हैं, जिस जहां से जैसे ग्लूकोज के लिए कौन कौन से टेस्ट हैं, molisch, Benedict, Boyfed, Salonis, osazone, ठीक है ना। तो purple ring at the junction of two liquid, brick red precipitate, scanty red precipitate, cherry red और निडल शेप हो जाएगा। तो ठीक है, glucose is carbohydrate, glucose is reducing carbohydrate, glucose is reducing monosaccharide, glucose is not a ketohexose, confirmatory test for glucose. तो ये ग्लूकोज के लिए हो गए। इस तरह से फ्रक्टोज के लिए है, तुम्हारे लर्न करने के लिए आसान रहेगा, वन मार्क्स क्वेश्चन काफी ज्यादा आते हैं यहाँ से, ठीक है। फिर तुम्हारे पास क्या आ जाता है, ये रिएक्शन ऑफ गैलेक्टोज है, देन माल्टोज है, क्या ऑब्जर्वेशन मिलती है, क्या इन्फ्रेंस निकालना है हमको, बात समझ में आ रही है। इसी तरीके से फिर लैक्टोज के लिए है, सक्रोज के लिए है, ठीक है। ये हमारे पास कुछ टेस्ट मैंने चार्ट बना दिए जिससे क्या है तुम लोगों को चीजें पढ़ने में, कवर करने में आसानी रहे, ठीक है ना। अब इसमें तुम और भी ज्यादा थोड़ा सा अपना खुद से फ्लो चार्ट बना करके और शॉर्ट कर सकते हो इसको, या यहाँ से डाटा उठा उठा के नोट्स में वहीं पर ही साथ में नोट कर सकते हो। तो ये थे हमारे पास सारे क्या थे, क्वालिटेटिव टेस्ट थे कार्बोहाइड्रेट को लेकर के, ठीक है ना। तो आओ अब हम देखते हैं जो तुम लोगों का बी फार्मा और exit exam के जो टेस्ट होंगे, उन टेस्ट में जो mind Nurture ऐप जो है सोल्यूशन एक तरह से काम करेगा, यानी कि mind Nurture जो ऐप है वो किस तरीके से आप लोगों की हेल्प करने वाला है उन एग्जाम में आपको क्या है अच्छे नंबर दिलाने में। तो चलो जानते हैं mind Nurture ऐप ठीक के बारे में सारी खूबियां। तो आओ जानते हैं अपने mind Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू, और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के 10 नंबर के ये आते हैं, 10 नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस 2 मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 5 मार्क्स की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से 15-20 क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके 100-150 क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, 4 ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये 4 ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए।
पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की, फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.